इस वीडियो में हम लोग Bihar board class eight प्रश्नावली 6.1 का क्वेश्चन नंबर चार को देखेंगे। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर तीन तक देख लिया है। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो जा करके देख लीजिए। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है, निम्नलिखित घन संख्या को उसकी क्रमागत विषम संख्याओं के योग के रूप में लिखें। तो इनको जो है, इन क्वेश्चन को समझते हैं हम अपने कॉपी में। तो चलिए इनको देख लेते हैं अपने कॉपी में। तो यहाँ पर देखिए अध्याय छः प्रश्नावली छः पॉइंट एक और वर्ग है आठवीं। इसमें प्रश्न संख्या चार कह रहा है, निम्नलिखित घन संख्या, ये जो संख्या है घन संख्या, इसको कह रहा है उसके क्रमागत विषम संख्याओं, उसके क्या कह रहा है, क्रमागत विषम संख्या। तो क्रमागत से पहले हम समझ लेते हैं विषम संख्या के बारे में। तो जिन संख्याओं को भाग देने पर, दो से भाग देने पर पूरा पूरा वो संख्या नहीं कटता है तो वो होता है हमारा विषम संख्या। तो और इसके आगे कह रहा है विषम संख्या तो हम समझ गए, इसके बाद कह रहा है क्रमागत कह रहा है। क्रमागत का मतलब क्या हुआ, यानी कि एक के बाद दूसरा विषम संख्या, फिर उसके बाद तीसरा विषम संख्या, फिर चौथा विषम संख्या, वो होता है हमारा क्रमागत के विषम संख्या। तो इसके बाद कह रहा है उसके विषम संख्याओं के योग के रूप में लिखें। अब ये जो दिया हुआ है घन संख्या, तो इसका क्या करना है आपको, क्रमागत विषम संख्याओं के योग लिखना है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं क्रमागत विषम संख्या के बारे में। तो यहाँ पर देखिए उदाहरण के माध्यम से इन पे समझते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है क्रमागत विषम संख्या, तो ये हुआ क्रमागत विषम संख्या। देखिए एक तीन पाँच, ये सभी दो से भाग लगाने पर पूरा पूरा नहीं कट रहा है, तो ये सभी क्या है, विषम संख्या है। तो एक से लेकर के हम यहाँ पर निन्यानवे तक जो है यहाँ पर क्रमागत विषम संख्या को लिख दिया। इससे आगे भी है, ये क्या है, क्रमागत विषम संख्या है। एक के बाद तीन, ये दूसरा विषम संख्या, ये तीसरा विषम संख्या, ये चौथा विषम संख्या, ये पांचवा विषम संख्या, ये छठा विषम संख्या, ये सातवां विषम संख्या, इस तरह से ये क्रमागत विषम संख्या है। अब इनसे आगे समझते हैं, ये तो समझ गए क्रमागत विषम संख्या के बारे में। अब हम समझते हैं क्रमागत विषम संख्याओं का योग। अब ये क्या है, क्रमागत विषम संख्याओं का योग, योग का मतलब होता है जोड़। तो देखिए क्रमागत विषम संख्याओं का जोड़, तो जोड़ में हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो देखिए पहला यहाँ पर एक का जब घन करेंगे तो उसका क्रमागत विषम संख्या का योग कितना होगा, तो एक का कीजिएगा तो एक ही होगा। यहाँ पर देखिए एक का घन कीजिएगा तो इसका क्रमागत विषम संख्याओं का योग होगा एक। अब यहाँ पर है दो का घन, अब इसका जब घन करेंगे तो इसका क्रमागत विषम संख्या का योग कितना होगा, तो तीन प्लस पाँच हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर पाँच के बाद कितना है, सात प्लस नौ प्लस ग्यारह। ये तीन का घन, ये तीन का जब हम घन करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा सात प्लस नौ प्लस ग्यारह। तीन संख्याओं का यहाँ पर क्या है, क्रमागत विषम संख्या है। इसी तरह से यहाँ पे देखिए चार संख्याओं का क्रमागत विषम संख्या, क्रमागत विषम संख्याओं का ये क्या है, योग है। योग का मतलब था जोड़ है। इन चार संख्याओं को जोड़ेंगे तो इसका यहाँ पर जो है इन घन के बराबर आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर देखिए पाँच का ये हो गया, पाँच तो संख्या है, एक दो तीन चार पाँच। इस तरह से आप लोग इसको देख लीजिए एक बार, इसके बाद हम आगे समझाते हैं। यहाँ पर देखिए हमने नौ तक का, यहाँ पर नौ का घन तक का जो है क्रमागत विषम संख्याओं का योग इस तरह से लिख दिया है। तो चलिए इनको समझते हैं अपने कॉपी में।
तो यहाँ पर देखिए चार नंबर, चार नंबर में क्या है, दो का घन, और उसका क्या करना है, कह रहा है उसके क्रमागत विषम संख्याओं का क्या करना है, योग करना है। तो क्रमागत विषम संख्याओं का योग अभी हमने बताया है आपको। यहाँ पर देखिए ये है एक का क्रमागत विषम संख्या का योग, यहाँ पर एक का जब घन कर रहे हैं तो एक हो रहा है, और दो का घन जब कर रहे हैं क्रमागत संख्या का योग कितना आ रहा है, तीन प्लस पाँच आ रहा है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे तीन प्लस पाँच, तीन प्लस में पाँच, ये हो गया इसका क्रमागत विषम संख्याओं का योग। अब इस तरह से यहाँ पर जो लिखे तीन प्लस पाँच, तो क्या यहाँ पर हम जो है पाँच प्लस सात लिख सकते हैं या नहीं, ये आपको बताना है। तो ये जो है हम नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए जब दो का घन यहाँ पर है तो इसका मतलब क्या है, दो का घन का मतलब हुआ जो दो जो है तीन बार दिया हुआ है, इसमें दो कितनी बार है, तीन बार है। तो दो को हम तीन बार यहाँ पर गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर जब गुना कीजिएगा तो दो दूनी के चार दूनी के आठ आ रहा है। तो यहाँ पर इसमें जब यहाँ पर इसका घन करने पर आठ आ रहा है तो इसमें भी जो है इनको योग करने पर जो है आठ ही आना चाहिए। इसका विषम संख्याओं का जब योग करेंगे तो आठ ही आना चाहिए। तो देखिए इसमें भी आ रहा है पाँच प्लस तीन, और इसको करते हैं हम यहाँ पर अगर पाँच प्लस सात करते हैं तो ये अधिक हो जा रहा है। पाँच प्लस सात कितना हो रहा है, बारह हो रहा है, इसलिए ये जो है नहीं होगा। तो इसलिए याद रखना है आप लोगों को, इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो इस तरह से आपको क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो इस तरह से आप लोग समझ गए होंगे। अब देखिए दूसरा नंबर, दूसरा नंबर में है चार का घन। तो चार का घन में हम इसका क्या कर रहा है, कह रहा है क्रमागत विषम संख्याओं का योग लिखने के लिए। तो क्रमागत विषम संख्याओं का योग कितना होगा, देखिए चार का, चार का जो है यहाँ पर तेरह से स्टार्ट करेंगे। ये नहीं कि हम यहाँ पर ग्यारह से स्टार्ट कर दें, जितना लिखा हुआ है वही सेम चीज़ लिखना है आपको। तेरह से स्टार्ट करना है और उन्नीस, उन्नीस तक लिख देना है यहाँ पर क्रमागत। देखिए तेरह के बाद पंद्रह, पंद्रह के बाद सत्रह, सत्रह के बाद उन्नीस, ये क्या है क्रमागत विषम संख्याओं का योग है। तो यहाँ पर लिख देंगे, चार में लिखेंगे कितना है सबसे पहले तेरह प्लस इसके बाद क्या लिखेंगे पंद्रह प्लस लिखेंगे सत्रह प्लस उन्नीस, क्योंकि यहाँ पर हम जो है चार का जब घन करेंगे, चार का जब घन निकालेंगे जब यहाँ पर तो अभाज्य गुणनखंड से, तो इसमें कितना आ जाएगा चार गुने चार का मतलब हुआ यहाँ पर तीन का मतलब हुआ जो चार को हम तीन बार लिखेंगे, तो चार को तीन बार लिखेंगे तो कितना आ जाएगा चार चौके सोलह चौके चौंसठ, नीचे लिख लेते हैं सोलह चौके चौंसठ। और इसका जब यहाँ पर योग करिएगा, इन विषम संख्याओं का योग कीजिएगा तो चौंसठ आ जाएगा। अगर यहाँ पे इसके जगह पर हम यहाँ पर ग्यारह लिख दे तो यहाँ पर अब यहाँ जो विषम संख्या जो है यहाँ पर चौंसठ नहीं आएगा। इसीलिए जो है याद रखना आप लोगों को यही होगा, सेम चीज़ यही रखना आपको। और इसके बाद यहाँ पे तीसरा नंबर, तीसरा नंबर में है पाँच का घन। तो पाँच का घन में हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर देखिए पाँच का घन में कितना रखेंगे, तो इक्कीस से लेकर के विषम संख्या उनतीस तक लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए इक्कीस से लेकर के हम उनतीस तक को लिख देते हैं। यहाँ पे लिखेंगे क्रमागत विषम संख्या इक्कीस प्लस इक्कीस के बाद कितना होता है तेईस, तेईस के बाद कितना होता है पच्चीस, पच्चीस के बाद कितना होता है सत्ताईस, और सत्ताईस के बाद कितना होता है उनतीस। ये हो गया इसका क्रमागत विषम संख्याओं का योग। क्योंकि यहाँ पर अगर हम पाँच का घन करें तो इस तरह से निकालेंगे अभाज्य गुणनखंड से, तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच का घन, यहाँ पे तीन का मतलब हुआ जो तीन बार लिखना है पाँच को, पाँच को अगर तीन बार लिखते हैं तो कितना होता है एक सौ पच्चीस। और इसका जब यहाँ पर योग करेंगे, इसका जब जोड़ेंगे विषम संख्याओं का योग को, तो आ जाएगा एक सौ पच्चीस। इसी तरह से यहाँ पे है आठ का घन, तो इसको हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर देखिए आठ का घन में क्या होता है, आठ का घन में हम यहाँ पर संतावन से लेकर के इकसठ तक को लिख देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे संतावन प्लस उनसठ प्लस इकसठ प्लस तिरसठ प्लस पैंसठ प्लस सड़सठ प्लस उनहत्तर प्लस इकहत्तर तक लिख दिए हैं। जब इनका योग यहाँ पर देखिए आठ का जब हम यहाँ पर अभाज्य गुणनखंड से इसका निकालेंगे, हल करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा आठ गुने आठ गुने आठ, आठ गुने आठ गुने आठ। तो इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, अठी अठी के चौंसठ और चौंसठ अठे के कितना हो जाता है, चौंसठ अठे के हो जाएगा यहाँ पे पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह लिख देंगे, ये हो गया पाँच सौ बारह। और इसका जब योग करिएगा, इस विषम संख्याओं का योग कीजिएगा तो आ जाएगा पाँच सौ बारह। तो इस तरह से आप लोग समझ गए होंगे। ये आंसर नहीं है, ये नहीं आपको लिखना है, ये सिर्फ हमने आपको समझाने के लिए लिखा है। आंसर ये होगा, ये होगा इसका आंसर। इसी तरह से ये इसमें आंसर नहीं होगा, ये हमने आपको समझाने के लिए लिखा है, आंसर ये होगा। इसी तरह से पहला नंबर का जो है ये, ये होगा इसका आंसर ये। तो आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।